जी अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आगे कंटिन्यू करते हैं जहाँ पर हमने लेक्चर अपना स्टॉप किया था। तो हम बात कर रहे थे टाइप कास्टिंग की। <clears throat> इम्प्लिसिट कास्टिंग होती है, एक्सप्लिसिट कास्टिंग होती है। इम्प्लिसिट कास्टिंग खुद ब खुद हो जाती है और उसके अंदर हमेशा टाइप वाइडनिंग होगी। स्मॉलर डाटा टाइप्स को जो है वो लार्जर डाटा टाइप्स के अंदर कन्वर्ट किया जाएगा, जैसे कि यहाँ पर हो रहा है। बाइट को शॉर्ट में, शॉर्ट को इंट में, इंट को लॉन्ग में, लॉन्ग को डबल फ्लोट में और फ्लोट को डबल में कन्वर्ट किया जाएगा ऑटोमेटिकली। टाइप वाइडनिंग इसे कहेंगे। और एक्सप्लिसिट के अंदर आप टाइप नैरोइंग जो है वो आप कर रहे होते हैं। तो ये हमने लास्ट टाइम देख लिया था। ये मैंने असाइनमेंट आपको दी है, तीन चार प्रोग्राम्स हो गए हैं जो नेक्स्ट के अंदर जो है वो नेक्स्ट क्लास के अंदर मैंने आप लोगों के चेक करने हैं, तमाम स्टूडेंट्स बना के लेकर आएंगे। Casting in an augmented expression, तो ये जब आपका ऑगमेंटेड एक्सप्रेशन आएगा, जिसको हमने कंपाउंड असाइनमेंट की भी बात की थी, तो ऑगमेंटेड एक्सप्रेशन के अंदर आपका जो एक्सप्रेशन का जो रिजल्ट निकलेगा वो हमेशा उसी में निकलेगा जिसका वेरिएबल आप स्टार्टिंग के अंदर यूज़ कर रहे हैं। ये बात ध्यान में रखिएगा। जैसे आप लिख रहे हैं सम प्लस इक्वल 4.5, तो इसका इसको अगर आप वैसे ट्रांसलेट करें तो इसका बनना है कि आप लिखेंगे जी ये ऐसे है कि जैसे आपने लिखा हो sum equals to sum plus sum plus 4.5 4.5, ठीक है, ये पॉइंट है, ओके, एंड सेमीकॉलन। अब हमने थोड़ी देर पहले बात की कि जब भी आपका एक्सप्रेशन आता है तो वो हमेशा स्मॉलर डाटा टाइप को लार्जर में कन्वर्ट कर देता है। तो सम यहाँ पर इंटीजर है और 4.5 जो है वो डबल है, तो वो इन दोनों को रिजल्ट जो है वो डबल में कन्वर्ट करेगा और आंसर डबल में देगा। लेकिन आपके पास यहाँ पे जो वेरिएबल है वो इंटीजर है, तो आप उसकी जो है वो एक्सप्लिसिट टाइप कन्वर्जन जो है वो आप करेंगे। लेकिन जब आप ऑगमेंटेड एक्सप्रेशन की बात करते हैं तो रिजल्ट हमेशा तो रिजल्ट हमेशा आपको उस वेरिएबल की फॉर्म में मिलेगा जो वेरिएबल जो आप यहाँ पर ऑगमेंटेड एक्सप्रेशन के अंदर आप यूज़ कर रहे हैं, हमेशा उसी की फॉर्म में मिलेगा। मतलब कि इसका रिज़ल्ट आपको डबल में नहीं मिलेगा यहाँ पर, बल्कि इसका रिज़ल्ट जो है वो आपको इंटीजर में मिलेगा, क्योंकि सम जो है वो इंटीजर है। वो आपको बता रहा है बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे आपने सम प्लस 4.5 के जैसे मैंने ऊपर वाला लिखा था, और उसके बाद आप उसकी एक्सप्लिसिट कन्वर्जन कर रहे हैं इंटीजर के अंदर, ठीक है। ऑगमेंटेड एक्सप्रेशन के अंदर आपको हमेशा रिजल्ट उस फॉर्म में मिलेगा जिस फॉर्म का वेरिएबल आपने स्टार्ट के अंदर यूज़ किया हुआ है।
नेक्स्ट सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट प्रोसेस आ रहा है कि जब भी आपने कोई सॉफ्टवेयर बनाना होता, होता है तो उसके लिए डिफरेंट फेजेस हैं। सबसे पहले आप रिक्वायरमेंट्स जो है वो आप कलेक्ट करते हैं, रिक्वायरमेंट इकट्ठी करते हैं, फिर आप उनके एनालिसिस करते हैं, अपने सिस्टम की वर्किंग को समझने की, जानने की कोशिश करते हैं, फिर उसके लिए आपको डिज़ाइन बनाते हैं और उसकी कोडिंग वगैरह करते हैं, उसकी फिर इम्प्लीमेंटेशन की जाती है, फिर उसे चला के चेक किया जाता है कहीं पे कोई एरर वगैरह तो नहीं है, डिबग उसको करते हैं, और एरर नहीं होते तो फिर उसको फाइनली हम वहाँ पे सिस्टम्स के ऊपर डिप्लॉय कर देते हैं, और उसके बाद फिर उसकी आगे मेंटेनेंस जो है वो थ्रू आउट द लाइफ जो है वो चलती रहती है। तो ये मैंने आपको बड़े कंसाइजली, बड़े ब्रीफली मैंने आपको बता दिया, इसके बहुत ज़्यादा डिटेल में हम नहीं जा रहे, डिटेल पढ़ना चाहें तो यहाँ पे स्लाइड्स के ऊपर अवेलेबल है, यहाँ से आप इसको पढ़ सकते हैं। ठीक है, ये तो आप स्लाइड से आप इसकी डिटेल्स पढ़ लीजिएगा, मैंने ब्रीफली आपको उसका ओवरव्यू जो है वो मैंने दे दिया। हम आते हैं अपने असल काम की तरफ। कंप्यूटिंग अ लोन पेमेंट, ये एक और प्रॉब्लम है, उसका फार्मूला उसने यहाँ पे दे दिया है, तो आपने लोन पेमेंट जो है वो आपने कैलकुलेट करके लेकर आनी है कि किस तरह से आप लोन जो है वो आप कैलकुलेट करेंगे। लोन की अमाउंट है, मंथली इंटरेस्ट रेट है, फार्मूला गिवन है, आपने इनपुट करवानी है, फार्मूला इम्प्लीमेंट करना है और आपने फाइनल रिजल्ट्स आंसर्स जो हैं उसके प्रिंट कर देने हैं। Uh, common errors and pitfalls uh, which you may face while writing your uh, Java code or program. सबसे पहला क्या है कि undeclared और uninitialized variables और unused variables, आपने वेरिएबल डिक्लेयर नहीं किया और उन्हें आप यूज़ करने जा रहे हैं तो वो डेफिनेटली आपके पास एरर होगा। ओवरफ्लो हो सकता है, Round-off Errors हो सकते हैं और uh, un unintended integer divisions, redundant input objects कैसे है ये वन बाय वन इसकी डिटेल जो है वो आ रही है। सबसे पहला आ रहा है कि आपने Undeclared Variables आप यूज़ करने लगे हैं, जो वेरिएबल आपने डिक्लेयर ही नहीं किया उनको आप यूज़ करने लगे हैं। जैसे आपने एक वेरिएबल लिया interest rate equals to point zero five और फिर आपने लिखा interest equals to interest rate multiply by forty five, तो ये आपने डिक्लेयर ही नहीं किया, ये वाला इंटरेस्ट रेट डिक्लेयर नहीं किया, इंटरेस्ट रेट के ऊपर डिक्लेयर किया था ये और था क्योंकि इसमें आर कैपिटल था, इसके अंदर आर स्मॉल है, जावा केस सेंसिटिव लैंग्वेज है, तो ये वाला वेरिएबल आपका और है, ये वाला वेरिएबल और है, वो यहीं पर आपको जो है वो आपको कंपाइलेशन पर ही एरर जो है वो आपको दे देगा कि ये वाला वेरिएबल आपने डिक्लेयर नहीं किया। ओवरफ्लो अकर्स हो सकते हैं, ओवरफ्लो जब अकर होंगे तो अब ये एक इंटीजर वैल्यू की मैक्सिमम रेंज है, आपने इसके अंदर एक और अगर आपने ऐड कर दिया तो वो उसकी कैपेसिटी से बाहर हो जाएगा और फिर वो चला जाएगा जो मिनिमम वैल्यू थी उसके ऊपर चला जाएगा। जैसे अगर आप बाइट की बात करें तो बाइट की रेंज है माइनस वन ट्वेंटी एट से लेकर पॉजिटिव वन ट्वेंटी सेवन तक। तो अगर आप किसी बाइट वेरिएबल को स्टोर कराओ, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल ले लिया बाइट बाइट, चलें बी उसका नाम रख लेते हैं, byte B equals to 127। ये उसकी मैक्सिमम रेंज, इससे बड़ी वैल्यू नहीं आ सकती इसके अंदर, हमें पता है, लेकिन मैं फिर भी उसके अंदर जो है वो वन प्लस वन कर देता हूँ, तो अब वो 128 बन जाएगा, जो कि उसकी रेंज से बढ़ जाएगा। जैसे ही उसकी रेंज से बढ़ेगा तो फिर वो बी के अंदर स्टोर जो है 128 तो करवा नहीं सकता, तो वो उसके अंदर स्टोर करवा लेगा माइनस वन ट्वेंटी एट, ठीक है। ऐसा क्यों होता है? इसके पीछे सारी वो डी एल डी यूज़ होती है। डी एल डी के अंदर जो हमारे पास जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं बिट्स के और उसके एडिशन, जब आप बिट्स के ऊपर जाके जब आप ये एडिशंस करेंगे तो फिर आपको इसका जो है वो रीज़न पता लगेगी। कभी टाइम मिला तो क्लास के अंदर किसी एक्स्ट्रा टाइम के अंदर जो है फिर मैं आपको ये बात डिटेल में समझा सकूँगा। Okay, value round round off हो जाती है, जैसे कि हमने देखा था लास्ट टाइम भी कि आपको एक्यूरेट जो है वो आंसर्स नहीं मिल रहे होते, वैल्यूज़ को वो राउंड ऑफ कर देता है। ये थोड़ा सा प्रॉब्लम है, लेकिन आप इसको इतना बड़ा प्रॉब्लम भी ना समझें, क्योंकि ये जो हम नॉर्मली हम अशारिया के बाद वाली वैल्यू को तो हम यूज़ ही नहीं कर रहे होते, लेकिन यहाँ पर आपको अशारिया के बाद जो है वो 16 डेसिमल प्लेसेस तक आपको सही आंसर मिलेगा, यानी कि अशारिया के बाद 16 वैल्यूज़ आपको ठीक मिलेंगी, उसके बाद आगे जो है वो उसको राउंड कर देगा, ठीक है। तो हम नॉर्मल अगर आप अपनी रूटीन जनरल लाइफ की अगर आप बात करें तो उसके हिसाब से तो इसके अंदर कोई इशू नहीं है। हाँ, लेकिन अगर आप कोई बहुत ही ज़्यादा कोई कॉम्प्लेक्स साइंटिफिक कैलकुलेशन करने लगे हैं, बहुत ही ज़्यादा जिसके अंदर आपको एक्यूरेट और प्रिसाइज आंसर चाहिए, तो फिर ये बात ध्यान में रखें कि after 16 decimal places double value के बाद में जो है वो वैल्यूज़ को राउंड ऑफ कर देगा। Unintended Integer Division, जैसे वो यहाँ पे ले रहा है, डबल एवरेज निकालनी थी आपने, एक नंबर आपका इंटीजर है 1, दूसरा नंबर भी इंटीजर है 2, तो आपने जब एवरेज निकालनी थी तो आपने इन दोनों को ऐड किया, ऐड करने के बाद आपने डिवाइड बाय 2 कर दिया, तो अब आपको answer 1 plus two divide by two यानी कि 3 डिवाइड बाय 2 आपको आंसर जो है वो फ्रैक्शन में नहीं मिलेगा, क्योंकि इनमें सारे जो ऑपरेंड्स जो यहाँ पे यूज़ हो रहे हैं ये सब के सब ऑपरेंड्स आपके इंटीजर में हैं, तो आपको आंसर इंटीजर में मिलेगा। वो तो वो कह रहा है कि अगर आपको एवरेज चाहिए, फ्रैक्शन में वैल्यू चाहिए तो पॉइंट टू पॉइंट ज़ीरो लगा दो। Redundant Input Objects, आपने इनपुट्स लेनी है अपने प्रोग्राम के अंदर, मल्टीपल इनपुट्स चाहिए आपको, 2 3 4 इनपुट्स आपको चाहिए। तो आपने एक स्कैनर का ऑब्जेक्ट बनाया, स्कैनर का ऑब्जेक्ट बनाने के बाद आपने उसका एक मेथड यूज़ किया, सॉरी चलें खैर है, आपने उसका एक मेथड यूज़ किया नेक्स्ट इंट, इंटीजर इनपुट हो जाएगा। उसके बाद आपने एक और इनपुट कराना था, डबल इनपुट कराना था, तो आपने क्या किया, आपने स्कैनर का एक और ऑब्जेक्ट बना लिया, स्कैनर का एक और ऑब्जेक्ट बनाया, स्कैनर का एक और ऑब्जेक्ट बनाने के बाद फिर आपने फिर उसके लिए नेक्स्ट डबल का मेथड यूज़ कर लिया। तो भाई इसकी ज़रूरत नहीं है। एक जो स्कैनर का ऑब्जेक्ट है इसको आप बार बार यूज़ करते हुए एक दफ़ा नेक्स्ट डबल इनपुट करा लें, एक दफ़ा आप नेक्स्ट इंट इनपुट करा लें, आप नेक्स्ट बाइट इनपुट करा लें, नेक्स्ट फ्लोट इनपुट करा लें, जो आपका दिल चाहता है आप इनपुट करवा सकते हैं। तो आपको रिडंडेंट मतलब रिपीटेड ऑब्जेक्ट्स नहीं चाहिए। हर।